हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। दोस्तों मुझे कई दिन से बहुत सारे डीएम आ रहे हैं कि सर हमारे फ़ोन में ऐसी प्रॉब्लम है, यानी जब भी वह यूट्यूब को ओपन करते हैं, माइक ऑन करते हैं तो भाई माइक वर्क नहीं करता है, या तो जैसे वह कुछ टाइपिंग करते हैं, टाइपिंग के बगल में एक माइक का आइकन होता है, वह माइक का आइकन शो नहीं कर रहा है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप उस माइक के आइकन को कैसे शो करवाएंगे अगर आपके फ़ोन में शो नहीं कर रहा है तो आप इजीली कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो चलिए इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं पूरा डिटेल से। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, प्लीज़ यार इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और आप इस वीडियो को शेयर भी करना ताकि और लोग भी इसके बारे में जान पाएँ, और आप चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना। और दोस्तों आपको आना है नीचे comment सेक्शन में एक प्यारा सा comment करना है और आपको यह भी बताना है आज की यह वीडियो आपको कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। तो दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं कि एक कस्टमर का फ़ोन था, वह कस्टमर बहुत ही ज़्यादा परेशान था, मेरी दुकान पे आया था, बोल रहा था कि भैया मेरा माइक गायब हो गया है और मैं ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, जो भी मैं सर्च करता हूँ, जो भी मुझे टाइप करना होता है, मैं माइक का सहारा लेके ही करता हूँ। तो दोस्तों ऐसे में वह बंदा बहुत ज़्यादा परेशान था, तो मैं बोला चलो ठीक है तो मैं करके देता हूँ। और मैं सोचा कि यार आप लोगों के साथ शेयर कर दूं, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होंगे जो इस तरह से परेशान होंगे और दुकान पे जाते होंगे तो दुकान वाला अच्छी तरह से उन्हें चाट लेता होगा, यानी पैसे ले लेता होगा। दोस्तों अगर मैं चाहता तो मैं उससे डेढ़ दो सौ रुपया ले लेता, लेकिन यार मतलब एक दो मिनट का काम है, टेक्निकल इशू है बंदे के मोबाइल में, तो यार उसके लिए पैसा लेना अच्छी बात नहीं है। तो अगर आप इस चीज़ को फिक्स करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले एक काम करना है, आपको जाना है अपने प्ले स्टोर में और आपको सर्च करना है गूगल। जैसे आप गूगल सर्च करेंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गूगल आ चुका है। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको सिंपली इसको ओपन करके अपडेट करना है। आप देख सकते हैं कि अपडेट नहीं है, अगर आपके फ़ोन में अपडेट नहीं है तो आपको अपडेट कर लेना है। ओके, तो फाइनली यह चीज़ अपडेट हो गया है। अपडेट होने के बाद में आपको बैक आना है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हैं कि अभी भी नहीं आया है, अभी भी यह चीज़ नहीं आई है। अब आपको एक और एप्लीकेशन को डाउनलोड करना पड़ेगा। आपको क्या करना है, आपको सर्च करना है जी बोर्ड। गूगल का एक एप्लीकेशन है जी बोर्ड, या तो आप गूगल हिंदी कीबोर्ड किसी को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि मैं जी बोर्ड को इंस्टॉल किया, जैसे मैं इंस्टॉल करके इसको ओपन किया, ठीक है, इंस्टॉल हो गया, इंस्टॉल करके ओपन किया। अब यह परमिशन मांग रहा है, ठीक है। आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखना है, यह जो नीचे वॉइस टाइपिंग है आपको ऑन करके रखना है। अगर आप इसको ऑन नहीं करेंगे तो भाई मतलब सारा का सारा मामला ख़राब हो जाएगा। तो आपको इस चीज़ को ऑन कर देना है, जो वॉइस टाइपिंग वाला ऑप्शन है ना, इस चीज़ को ऑन करना। फिर आप अपने जो भी मतलब आपका जो भी कीबोर्ड आप उसको ऑन कर दीजिए। जैसे आप ऑन करेंगे अब आप देख सकते हैं कि माइक का ऑप्शन आ चुका है। ठीक है, माइक का ऑप्शन आ चुका है। अब दोस्तों अगर आप इस चीज़ को किसी और कीबोर्ड में यानी इस माइक को किसी और कीबोर्ड में लाना चाहते हैं तो आपको वही काम करना है। आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाना है, कीबोर्ड को सर्च करना है, किस कीबोर्ड को आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास गूगल का दूसरा कीबोर्ड है और मैं इसको भी इंस्टॉल किया, इंस्टॉल करके ओपन किया। अब आप देख सकते हैं कि इसमें भी माइक का ऑप्शन आ चुका है। तो दोस्तों काफ़ी कमाल की ट्रिक है, काफ़ी सिंपल ट्रिक है, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिनको पता नहीं होता है और वह दुकान पर जाते हैं, दुकान वाला अच्छा खासा पैसा ले लेता है। तो उम्मीद करता हूँ video pasand आई होगी। अगर आपको यह video pasand आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, Share करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।